सभी का स्वागत करता हूं physics gyaan mukesh nayak चैनल पे। आज हम लोग चार मार्क के जो क्वेश्चन है, मतलब सेशन डी होता है, Long Answer बोलते हैं उसको, उसका सॉल्यूशन लेके आए। तीन ही क्वेश्चन है, उसमें से ऑलरेडी एक मैंने पढ़ा है, कहां सर? दो मार्क के लिए ड्रॉ द लेबल डायग्राम, याद है ना? बस इसको एक्सप्लेन नहीं करने वाला अभी, क्योंकि ऑलरेडी इतना एक्सप्लेन, दोबारा एक्सप्लेन तो दूसरे क्वेश्चन को अच्छे एक्सप्लेन करेंगे फिर, है ना। तो भी मैं थोड़ा सा और लूप करके दूंगा एक क्वेश्चन को, अगले दो क्वेश्चन को थोड़ा डिटेल्स में लेंगे, क्योंकि वो क्वेश्चन कभी रिपीट नहीं हुए। ये रिपीट क्वेश्चन जैसा क्वेश्चन हो गया, दो मार्क के लिए जो क्वेश्चन था वही था। देखो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे spectrum distribution of black body radiation दिखाना है। ये भैया हमारे पास देख सकते हैं वेवलेंथ है, ये टेम्परेचर है 3000, 4000, 5000, 3 4 5। बच्चों 6 लिखते नहीं, प्रिकॉशंस क्या लेना, लेना चाहिए ये बता रहा हूं। तो यहां पे 5500 केल्विन है, ये लैम्डा मैक्स है भैया यहाँ पे, ठीक है, ये वेवलेंथ है, ये रेडिएशन पावर होती है, ठीक है, इतना ध्यान रखना है, बाकी कुछ नहीं। ये ओनली डायग्राम के ऊपर दो मार्क के लिए सवाल आता है, ठीक है। उसके ऊपर तीन ही पॉइंट से ज्यादा पॉइंट नहीं, ज्यादा डिस्कशन करने की जरूरत भी नहीं है। देखो द रेट ऑफ इमिशन जो है per unit, the rate of emission per unit area और power per unit area of surface is defined, क्या डिफाइन है? As the function of wavelength emitted by the radiation, ठीक है, rate of emission per unit area, ठीक है, ओके। या यहां पे देख सकते हैं, और power per unit area of the surface is defined as the function of wavelength. कौन सा फंक्शन है भैया? वेवलेंथ का। यहां पे लैम्डा मैक्स मतलब लैम्डा मैक्सिमम नहीं भैया, यहां पे ये बात ध्यान रखना है, लैम्डा मैक्सिमम मतलब ये इधर होना चाहिए था, है ना। तो ये चीजें मैंने ऑलरेडी पढ़ा है, इसलिए ज्यादा डिस्कशन नहीं हो रहा है यहाँ पे। सेकंड पॉइंट लिखना है, साइंटिस्ट स्टडी कर दी एनर्जी का डिस्ट्रीब्यूशन है black body radiation as the function, कौन से फंक्शन में? वेवलेंथ के फंक्शन में कर रहे हैं हम लोग, ओके, जो डिस्ट्रीब्यूशन हुआ। थर्ड पॉइंट है, by keeping the source of radiation such cavity radiation different temperature they are measure the radiate power corresponding to the different wavelength, the measure where the क्या है ग्राफिकली कर सकते हैं in the form of the curve showing the variation of radiation power per unit area as the function of wavelength in the different temperature. मैं एक्सप्लेन क्यों नहीं कर रहा हूं भैया, ज्यादा ऑलरेडी किया है, इसलिए मुझे आगे क्वेश्चंस पे बढ़ना है, कम छोटा वीडियो बनाना है, ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं बनाना है, ठीक है। तो ऑलरेडी ये एक्सप्लेन किया, अगर यहां पे भी नहीं समझ में आ रहा है तो physics gyaan mukesh nayak डालो यहाँ पे KTG and radiation spectrum distribution of black body radiation, आपको डिटेल में मैंने ये मैक्सिमम क्यों होता है, क्या होता है, सब कुछ बताया है, ठीक है। ये इतना ही लिखना है, आगे हम लोग थोड़ा सा ज्यादा एक्स्ट्रा डिस्कशन करना है, इसलिए बस इसको खत्म कर रहा हूं यहाँ पे।
सेकंड क्वेश्चन, इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा हम लोग करने वाले हैं इसको एक्सप्लेन, और नेक्स्ट थर्ड वाला भी, ठीक है, क्योंकि वो जो एक्सप्लेन की वाली चीजों के कितने बार एक्सप्लेन करें। तो चलो आगे बढ़ते हैं। Derive the expression for average pressure of ideal gas. Average pressure बताना है भैया, मतलब ये गैस मॉलिक्यूल भैया, ये क्यूबिकल, मतलब ये रूम है मेरी, ठीक है, along the x axis, y axis और एक जेड एक्सिस है यहाँ पे, देख रहे हैं, एक्स वाई जेड। यहाँ पे एक गैस मॉलिक्यूल है और एक घूम रहा है, जूम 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 जूम, ऐसे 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 कोलिजन करता होगा वॉल के सब, है ना। तो भैया इसके पास फिर मोमेंटम होगा पी नाम का, अगर ये मूव कर रहा है तो मोमेंटम होगा, होगा कि नहीं। तो कुछ बेसिक फार्मूले याद होना चाहिए बच्चों आप लोगों के लिए, ये मैंने लिख के रखे। मोमेंटम का फार्मूला है मास इंटू वेलोसिटी, टाइम क्या होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, या स्पीड का फार्मूला एक्चुअली डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो टाइम इधर आया तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड होगा। फोर्स होता है भैया Newton's law, change in momentum, dp by, है ना, dt लिखते हैं, del P by del T. Force per unit area, ये प्रेशर का फार्मूला, क्योंकि हम लोग प्रेशर एग्जर्ट कितना हो रहा है इस गैस मॉलिक्यूल के ऊपर, ये हम लोगों को निकालना है। यहाँ पे सिंपल कंडा है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, कुछ नहीं, ये फार्मूले याद होना चाहिए, कुछ नहीं। देखो इनिशियली मेरा पार्टिकल गया धूम, इस वॉल पे जाके टकराया, तो मैंने बोला यार आंसर में आप लोगों को थोड़ा सा मैंने जो बोला ना वो लिखना है, ठीक है, कुछ नहीं, थोड़े दो तीन लाइन उसका आधा मार्क होता है डायग्राम का, ऐसे मार्क होते, तो इसलिए लिखना पड़ेगा। Now consider the gas molecules, ठीक है, यहां पे v is the velocity, momentum है, ये है वो है, थोड़ा सा लिख लेना, ओके। तो यहां पे इनिशियली, इनिशियल मोमेंट, ठीक है, इसको P1 बोलो या ना बोले तो भी चलेगा, तो m v है ना मोमेंटम, यही है इनिशियल मोमेंटम हमारे पास यहाँ पे। और अलोंग द एक्स एक्सिस, देखो आपको मानना पड़ेगा अलोंग द एक्स एक्सिस है, वाई एक्सिस है, जेड एक्सिस है। देखो उसके बाद में फाइनल, अब देखो जाके टकराया पहली जो मोमेंटम ही है, अब ये फाइनल मोमेंट है भैया, मोमेंटम करो, ठीक है, मोमेंटम, इसको P2 बोलो लगे तो माइनस एम वी एक्स। क्यों सर माइनस? क्योंकि जाके रिबाउंड होगा ना, जाएगा रिटर्न वापस आ रहा, मतलब बॉल मार दिया अब वापस आ रहा है, इसलिए माइनस साइन, ठीक है। मुझे चेंज इन मोमेंटम निकालना है तो मुझे करना पड़ेगा फाइनल माइनस इनिशियल। तो चेंज इन मोमेंटम देखो P2 minus M V X है और ये माइनस एम वी एक्स, तो चेंज इन मोमेंटम यहां पे minus minus two minus V X. भैया इतना मेरा लॉस ऑफ मोमेंटम हो रहा है, ये कौन सा है भैया? लॉस ऑफ मोमेंटम। मुझे कितना गेन करना पड़ेगा लिख दो, तो ये ट्वाइस एम वी एक्स इतना करना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? ये मुझे गेन करना पड़ेगा, यहाँ पे गेन ऑफ मोमेंटम लिख सकता हूं। चलो मोमेंटम हो गया सर, इसके बारे में बताओ। डेल टी टाइम निकालना है अभी, ठीक है। दूसरा फार्मूला डिस्टेंस, देखो ये जा रहा है यल, वापिस यल आ रहा है। अरे ये वाल है ना, अब ये यहाँ पे थ्री डी डायग्राम दिख रही नहीं बोर्ड पे, इसलिए आपको पता नहीं लग रहा होगा। जाना यल एक, वापिस आना यल, तो हो गए भैया distance twice L divided by speed. कौन से एक्सिस से ले रहा हूं मैं? X, along the X axis. Okay, मतलब दो ही चीज मिल गई। अब देखो मोमेंटम मिल गया, टाइम मिल गया, फोर्स निकाल सकता हूं, कितना एक्सर्ट कर रहा है इस वॉल पे हमारा ये मॉलिक्यूल्स, ये निकालना। तो मैंने बोला एक काम करते हैं, फोर्स निकालना ही है, निकाल दो सर। तो फोर्स क्या होता है? Change in momentum divide by change in time. Change in momentum कितना है? ट्वाइस एम वी एक्स, ठीक है, और टाइम कितना है? Twice L divided by V X है। तो डिवाइड का मल्टीप्लाई जाता, पता है ना आप लोगों को, टू से टू को मार दो यार, तो एफ इज इक्वल टू लिख सकता हूं एम वी एक्स स्क्वायर, ठीक है, डिवाइडेड बाय एल। ये मुझे फोर्स कितना एग्जर्ट हो रहा है दिखाई तो दे रहा है भैया आप लोगों को, ठीक है, फोर्स कितना एग्जर्ट हो रहा है तो इतना हो रहा है। ओके, गॉट इट। मुझे बताओ भैया यहाँ पे एक ही गैस मॉलिक्यूल है क्या? नहीं, हजारों होंगे इस रूम में, मुझे भी पता नहीं, लाखों करोड़ों होंगे। तो मुझे इसके लिए आपको ये जो लिखने का जो तरीका होता है, फोर्स इतना एग्जर्ट हो रहा है, लेकिन मैं लिख सकता हूं F is equal to M by L, small M लिखो लगे तो, क्योंकि आपके बुक्स में स्मॉल एम है, तो ये लिख सकता हूं वी एक्स वन का स्क्वायर, वी एक्स टू का square, dash dash V X three का स्क्वायर, डैश डैश डैश, ऐसे कितने सारे मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं। इतना मेरा फोर्स एक्सर्टेड हो रहा है, ये बात ध्यान में रखनी। गॉट इट? बढ़ना आगे भैया, रेड पेन लेता हूं थोड़ा सा। ओके, तो आप देखेंगे फोर्स मिला है, चलो सर ये निकालते हैं, लेकिन एक बात ध्यान रखना, इसका मुझे मीन जैसे निकालते, मीन निकालते पता है ना, जैसे कि किसी का मीन निकालना है तो हम बोलते इसमें 20 मार्क आ गए थे, एक में 40 आ गए थे, एक में 60 आ गए थे। कितने सब्जेक्ट है? सौ सौ के 3 सब्जेक्ट है। तो हम लोग क्या करते हैं भैया, यहाँ पे देखो ये 100 120 डिवाइड बाई 3 करते तो ये 40% आ गया। ऐसे करते हैं कि नहीं? वैसे मीन निकालना है मुझे, तो यहां पे मैं लिख सकता हूं ये एवरेज मीन निकालने के लिए ऐसे लिखते हैं, पता है ना, V X one square, V X two square, V X, ठीक है, 3 का square dash dash divide by N, पता नहीं ना कितने, इसलिए डिवाइड बाई एन लिखा है। अरे भगवान, समझे? थोड़ी सी प्रॉब्लम आई थी, सॉरी फॉर इनकन्वीनियंस, ठीक है। ये बात समझ में आया भैया? टोटल जैसे इसका निकाला मीन वैसे मैंने बोला एक काम करते, v ये मीन है भैया, मीन निकाल रहे, ये n मल्टीप्लाई करते इधर तो बचा है v x one square, v x two का स्क्वायर, डाई डाई v x three का स्क्वायर, डाई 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 डैश। समझे? काम करते अभी कि इसकी वैल्यू बाद में पुटअप करेंगे, पहले सबसे पहले मुझे मोमेंटम निकालना है, नहीं नहीं पावर, सॉरी, देखो पी भी मोमेंटम है भैया, पी इज द पावर भी है, सॉरी प्रेशर है, प्रेशर का फार्मूला। प्रेशर क्या होता है? Force exerted by the gas molecule divide by shadow area. ये जो एरिया है ना यहाँ पे ये, ये लिया है आपके बुक्स में, ठीक है, ये तो force per unit area, force की वैल्यू मुझे पता है यार, कर दो यहाँ पे एम बाई एल, ठीक है, यहाँ पे वी एक्स वन का स्क्वायर, वी एक्स टू का स्क्वायर, वी एक्स थ्री का square, dash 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 divided by, divide by A, A मतलब एरिया, एरिया होता है एल स्क्वायर, ये तो पता है ना, सिंपल सी बात है ना यार, A is equal to L square, side का स्क्वायर, क्योंकि स्क्वायर लिया मैंने, ठीक है, तो ये होगा एल क्यूब, तो प्रेशर इज इक्वल टू, इसकी वैल्यू मुझे पता है, समझ में तो आ रहा है, और इसकी वैल्यू तो ये हो गया एन एम वी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय, देखो ये, ये, ये इसकी वैल्यू एन, ये एम है, ये वी स्क्वायर है और ये एल क्यूब है भैया, along the x axis, only x axis के लिए लिख के दिया मैंने, ठीक है। इसी को थोड़ा सा मॉडिफाई करके एन एम वी, ये माइनस टू नहीं भैया, ये बार जैसे, मतलब ये मीन निकालने के लिए, तो ये वॉल्यूम, ये फार्मूला मिल रहा है। लेकिन भैया मुझे बताओ, क्या ये gas molecule only x axis से ही दौड़ेंगी क्या इसमें से? नहीं, along the x axis, y axis, z axis, कोई भी एक्सिस में जा सकते हैं। मतलब मैं लिख सकता हूं v x square, v y square, v z square, along कोई भी एक्सिस जा सकता है। लेकिन भैया इसकी जो velocity v x is equal to v y is equal to v z same, क्योंकि आइडेंटिकल पार्टिकल है, एक ही रूम में, तो गैस भी सेम होगा, सब सेम होगा, इसलिए मैं लिख सकता हूं। तो मैं इसी को यहां पे वी स्क्वायर जो लिख रहे हैं आप लोग, ये इसके लिए वन प्लस ये जो है भैया ये थ्री अलोंग द एक्सिस जा सकता है, इसलिए वन बाय थर्ड लिखा। अरे थ्री एक्सिस से जा सकता ना, मतलब कुछ इधर जाओ, कुछ इधर जाओ, कुछ इधर जाओ, एक्स वाई जेड तीनों एक्सिस में जाना है, एक्स वाई है ना और एक जेड, ऐसे तो तीनों में जा सकते हैं। इसीलिए भैया इस v की वैल्यू मुझे ये पुटअप करने का अधिकार होगा ये। तो चलो pressure is equal to one by three, ठीक है, इस v की वैल्यू है इसलिए n बाई वी, ठीक है, m v square, this is the pressure exerted हो रहा है भैया इस गैस मॉलिक्यूल के ऊपर। मतलब देखो दोबारा n बाई वी, ए m लिखा है बोल देने, n बाई वी, देखो n बाई वी ओके, ये यम है, इसकी वैल्यू है भैया one by three V square डाल दिए मैंने, तो इतना प्रेशर एक्सर्टेड होगा, ये आपको लिखना है, चार मार्क के लिए सवाल हो सकता है। एक्सप्लेनेशन में मैंने क्या लिखा, तो जो बात कर रहा हूं मैं, फोर्स कितना एक्सर्ट होगा, ये होगा, ये सभी चीजें बतानी है आप लोगों को, बस ये इतना डेरिवेशन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सफिशिएंट है आपको चार मार्क मिलने के लिए। एक्सप्लेनेशन लिखना है ऊपर, गॉट इट, समझ में आ रहा है? तो ये आपका डेरिवेशन बहुत सिंपल है, कुछ नहीं, ये फार्मूले याद होना चाहिए, मोमेंटम, टाइम, फोर्स, प्रेशर, चार फार्मूले जिनको आते हैं बस उसी को अरेंज करना आना चाहिए, बाकी कुछ नहीं भैया, बहुत इजी है फिजिक्स। चलो तो इसको कर लेना है आप लोगों को, फटाक से स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो, निकालना है तो। जो डिराइव द मियर रिलेशंस, इसका रिलेशन दिखाना है। पहले क्या करना है भैया, सबसे पहले पॉइंट लिखना है, consider the one mole of the ideal gas enclose in cylindrical light, है ना, फ्रिक्शनलेस एयर, है ना, टाइट होना चाहिए पिस्टन में। मतलब उनका कहना है कि यहाँ पे हम लोग एक काम करने वाले, ये पिस्टन देंगे, है ना, ये पिस्टन से यहाँ पे ये पिस्टन लगाने वाला है, इसके अंदर भैया एनक्लोज है ये, और इसके अंदर गैस है, ऐसा कुछ, ठीक है। और ये जो मतलब ये वाले जो पिस्टन है ये फ्रिक्शनलेस होना चाहिए, वेटलेस भी होना चाहिए सबसे मेन। और यहां पे मैंने एयर इसके अंदर रखी है, इसका प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर सब कुछ इस गैस मॉलिक्यूल का होगा। सबसे पहले देखो क्या कर रहा हूं, ध्यान देना, मैं देने वाला हूं हीट। क्या देने वाला हूं? हीट। लिखना है भैया, ठीक है। हीट देने से न, मतलब यहां पे थर्ड पॉइंट बोलूंगा, मैंने डी क्यू वन इतनी हीट दे दी। हीट देने से यहां पे पिस्टन अपनी ही जगह पे है, कहीं हिलाना नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं। मतलब यहां पे जो डीवी जो है भैया वो जीरो है, मतलब चेंज इन वॉल्यूम हो रहा है क्या? नहीं, वॉल्यूम उतना ही है। तो ये हीट कहां जाएगी? तो इस गैस मॉलिक्यूल को मिलेगी, और इस गैस मॉलिक्यूल को जो इंटरनल एनर्जी डीयू बोलो, या आपके बुक में डीई लिखा होगा, देखो कभी-कभी डीयू होता है, कभी-कभी डीई लिखते हैं, कोई टेंशन नहीं। तो इतनी है, कंसीडर करते हैं कि हमारे पास डीयू इतनी इंटरनल एनर्जी बढ़ रही है। यहां पे वर्क हो रहा है क्या? नहीं, क्योंकि वॉल्यूम चेंज हुआ तो वर्क होता है, क्योंकि भैया वर्क का फार्मूला है P इंटू डीवी, यहां पे डीवी हो रहा ही नहीं ना, चेंज इन वॉल्यूम हो रहा नहीं है। बात तो समझ में आ रही है, वॉल्यूम चेंज हो रहा नहीं है, वॉल्यूम चेंज न होने से वर्क हो रहा है क्या? नहीं। तो भैया एक्चुअल में हमारे पास अगर हम लोगों ने यहां पे लॉ पढ़ा होगा तो लिखते हैं डीयू प्लस डीडब्ल्यू, ये जीरो है भैया, आपके बुक्स में शायद डीई भी लिखा हो तो चलेगा, ठीक है। मतलब भैया इसको मैं काट सकता हूं, ये जीरो है, ठीक है, ये जीरो है, मतलब भैया मैं लिख सकता हूं D Q one is equal to D E, और यहां पे क्या कांस्टेंट है? स्पेसिफिक हीट कांस्टेंट वॉल्यूम है, और डेल्टा टेम्परेचर चेंज किया मैंने। मेरी बात समझ में आ रही है? इक्वेशन कैसे लिखा मैंने?
तो यहाँ पे अमाउंट ऑफ हीट दे दी, हीट देने से इसका वॉल्यूम कोई चेंज नहीं हो रहा, कांस्टेंट वॉल्यूम है, तो वॉल्यूम कांस्टेंट तो वर्क भी जीरो होगा भैया, वर्क नहीं होगा यहाँ पे। लेकिन इस इंटरनल एनर्जी, इस मॉलिक्यूल, गैस मॉलिक्यूल की इंटरनल एनर्जी बढ़ेगी, तो इंटरनल एनर्जी बढ़ गई। तो क्या किया मैंने, स्पेसिफिक हीट कांस्टेंट वॉल्यूम रखा है, टेम्परेचर चेंज किया डीटी। इक्वेशन नंबर वन। मेरे ख्याल से बहुत डिटेल में लेने की कोशिश कर रहा हूं भाई लोग, समझ में तो आ रहा है, दिखाई तो दे रहा है आप लोगों को। ओके, आगे बढ़ता हूं। चलो आप देखो नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट पे क्या कर रहा हूं, लिखना है ये वर्डिंग में लिखना है आप लोगों को थोड़ा सा, ठीक है। आप देखो अमाउंट ऑफ हीट दे रहा हूं, ठीक है, उसका नाम देता हूं, जो भी देना है दे लो, नहीं तो नहीं दिया तो भी चलता है, ऐसा कुछ नहीं रहता। डी क्यू टू नाम दिया, अब अमाउंट ऑफ हीट दे रहा हूं। अमाउंट ऑफ हीट देने से आपका जो पिस्टन था भैया यहां पे था, अभी देखो यहां था ना, अब इसको शिफ्ट कर रहा हूं ऊपर, ठीक है, ये देखो ऊपर गया, यहां से यहां डिस्प्लेसमेंट कर लिया उसने, ठीक है, ये गैस मॉलिक्यूल है। अब क्या हो गया भैया, इसकी जो मैं इंटरनल एनर्जी दे रहा था, मतलब इसकी इंटरनल एनर्जी नहीं बढ़ेगी या बढ़ रही है, समझो नहीं समझो, समझना ही पड़ेगा। अब क्या होगा, हीट दे रहा हूं, हीट देने से इसकी इंटरनल एनर्जी बढ़ रही है, कुछ पिस्टन भी ऊपर जा रहा है, मतलब यहां पे इंटरनल एनर्जी बढ़ रही है डीई नाम की, और साथ में वर्क डन हो रहा है। आपको तो लॉ तो पता है भैया थर्मोडायनामिक्स का, सही है। लेकिन इस कंडीशन में दौरान मैंने क्या किया कि इसका प्रेशर कांस्टेंट रखा है, तो स्पेसिफिक हीट कांस्टेंट प्रेशर और टेम्परेचर चेंज किया था। इक्वेशन नंबर दो, मेरी बात समझ में आ रही भैया? अमाउंट ऑफ हीट देने से डी क्यू टू दे रहा था मैं यहाँ पे, यहाँ पे डी क्यू वन दे रहा था, तब यहाँ पे इसका वॉल्यूम कांस्टेंट, अभी क्या है प्रेशर कांस्टेंट है, तब मैंने इसके इंटरनल एनर्जी बढ़ रही है और इसका वॉल्यूम भी चेंज हुआ है, तो वर्क हो रहा है। चलो तो एक काम करते हैं, आप लोगों को यहाँ पे work done is equal to P into D V लिख सकते हो ना, ठीक है ना, ये पता है ना फार्मूला कैसा आता है, तो वर्क का फार्मूला है भैया फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है, सॉरी <laughs> फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। मैंने क्या किया फिर यहाँ पे कि यहाँ एक काम किया, एरिया से मल्टीप्लाई यहाँ किया, डिवाइडेड बाय यहाँ पे भी एरिया कर दिया। क्या फर्क हो रहा है यार, एरिया एरिया कैंसिल होता है ना, फोर्स पर यूनिट एरिया मतलब होगा भैया प्रेशर, और ये होता है यहाँ पे वॉल्यूम। बात समझ में आ रही है ना, डिस्प्लेसमेंट मल्टीप्लाई एरिया तो डीवी होगा, force per unit area pressure होता है, पता है ना, इसको बनाते हैं ऐसे। चलो इस इक्वेशन को उठाता हूं, इसको ये डीक्यू मतलब यही है ना, तो देखो यहां पे मैं सीपी इंटू डी टी लिखता हूं, ये, ये लिखूंगा यहां पे डीई प्लस वर्क डन। बात समझ में आ रही है, बस इसको उठा के यहां ला लिया, इसका मतलब ये सब इक्वल है तो ये डाल सकता हूं दोनों को। CP into D T as it is रखता हूं, डीई का मतलब क्या होता है तो ये है भैया क्या है? CV into D T plus D W का मतलब क्या है? ये है P इंटू डीवी। बात समझ में आ रही है? कोई टेंशन है? इसको इधर लाता हूं, CP D T, CV D T, P into DV. बात समझ में आ रही है? मुझे लगता है कि सीपी माइनस सीवी करना चाहिए, dt यहां करते हैं, लिख रहा हूं तो दिखाई तो दे रहा है भैया, दिखाई दे रहा है, ओके ठीक है, बात समझ में आ रही है ना। dt कॉमन निकाला, P इंटू डीवी, लेकिन P इंटू डीवी क्या है तो इसको समझते हैं पहले। इस डायग्राम को मिटा रहा हूं मैं, ठीक है, क्योंकि इसका काम हो गया, अभी समझाने के लिए थी वो डायग्राम। अब बढ़ते आगे, क्या हमारे पास ideal gas equation PV is equal to N R T था, लेकिन यहां पे वन मोल कहा है, इसलिए एन को मार दो। बात समझ में आ रही है? तो P इंटू डीवी चेंज है तो R इंटू डी टी लिख सकता हूं, मतलब PV इंटू डी टी के जगह पे मुझे यहां पे देखो CP minus CV into D T is equal to R into D T दिख रहा है। dt से dt को मार दो तो CP minus CV is equal to R, this is the this relation. Got it? समझ में आ रहा है? आपको वर्डिंग में लिखना पड़ेगा इसके बारे में भी। क्या लिखना है कि यहां पे पिस्टन मूव नहीं हो रहा है, अपने जगह पे है, कांस्टेंट यहां पे उसका मतलब वॉल्यूम कांस्टेंट है बोलो, या वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है बोलो, ये भी बोल सकते हैं। वर्क नहीं हो रहा है बताना इसमें, यहां पे वर्क हो रहा है, इंटरनल एनर्जी बढ़ रही है, लिखना है वर्डिंग में आप लोगों को। बात समझ में आ रही भैया? तो ऐसे यहां पे चार मार्क के लिए लॉन्ग क्वेश्चंस के आंसर मैंने खत्म कर दिए। नेक्स्ट चैप्टर आपके लिए मैं लेके आऊंगा, तब तक करना बच्चों शेयरिंग, लाइक करना है, न्यू है तो भैया चैनल को यार सब्सक्राइब भी करना है। चलो thank you and best of for your study and your future plan.